कि आप सभी लोगों का सुवागत है सचता नद महिद पे तो मैं आप लोगों को कुछ सवाल लेके आया हूं जो इस तरह है और इनको हम बताएंगे यह रिजनिंग का सवाल है जो कलेंडर जोन पॉप गेगरी का नाम आप जानते होंगे जो कलेंडर को संसुदित किया और फाइनल किया तो उनके ही रिजनिंग कलेंडर का सवाल हम आपको बताएंगे यह हम लोग का कलास यह फोर है कलास यह फोर है हम लोक आज तो यूपी पूलिस दो हजार आठारों और नैस आल स्रिप में पूछे गये जितने सवाल है उनको हम आपको बताएंगे तो कैसे हल किया जाए यह बताएंगे और वो सवाल हम आपके सामने लेके आए है जो यूपी पुलिस पच्चीस दस दो हजार आठारों के सवाल पुछा गया था तो वही सवाल हम आपको बताएंगे तो यह रिजिनिंग चैप्टर का यह सवाल है अब हम सवाल बनाते है कै ऐसे की आखी आप को यहां दीआ गिए कि एक फरवरी 2000 से लेकर 31 मार्च 2000 तक कि इतने दीन होगे कि इतने दिन होगे यहीद क्लियर करना है एधिक एधि आप थोड़ा साहस्स ना जानते हो तो कहेंगी यहां से एक फरऔरी से लेकर 31 मर्ज तक यह जोड देंगे, तो हम से 7- 31 मर्ज दो 31 मर्ज यह है पूरा हम इनको जोड देंगे तो HOW चाही अठ thought नौह ला होगा यह उत्तर हो जाता है जिन में आप 69 इसमें आपसन तो नहीं है आपसन नहीं है तो मान के चलिए तीन दो पांच छै नहीं होगा 5 होगा 69 हम लोग को उनसट दिन मिल गया तो हम लोग आपसन बींपे कर देंगे हम लोग का उत्तर सही हो जाता है लेकिन एक छोटी पॉइंट यहां पे गलत कहां कर रहे हैं देखेंगे यहां पे एक फरवरी में जो 28 दिन होता है तो 28 दिन तो हम लोग का 2000 जो दिया है वो किलियर करेगा कि 28 दिन का होगा कि 29 दिन का अब हम लोग 2000 के बारे में थ सताब़ी किसे काते है जिनके सिप्शति ही किया है पूरा इन फूरीच चटाबदी खा यहो कि इसे ही किलिएर होता है कि इनका अफरोरिय होगा वो सधारण नहीं होगा 28 का नहीं होगा 29 दिन का होगा यानि लीप वर्स या लीप सताब्दी के जो फरवरी मा होते हैं वो 29 दिन के होते हैं आप सधारण 28 दिन के तो यहां पे 28 नहीं होगा 29 दिन होगा अब इनको जोडेंगे तो 9 और एक 10 होगा 10 होगा और 3 और 2 5 और एक हांसे 6 कितना हो गया? 60, तो 60 दिन हो गया अब इह हम लोग का सही उत्तर हुआ जो इनमें आपसान नमबर C है, तो एवाला गलत था, ठीक है? अगला नमबर देखी और लीप वर्स जानने के लिए हम लोग का करते हैं? जैसे 2000 यहां पे है 2000 में हम लोग यदि 4 से भाग कर दें, पूरा-पूरा कट जाता है, यह छोटी पॉइंट आप याद रखेंगे, यही आपको आगे यानि हर एक समय काम आएगा लीप वर्स निकालने के लिए 4 से जीट सन में भाग देते हैं पूरा-पूरा कट जाता है तो हम लोग को पता चल जाएगा कि पूरा भाग चला गया तो लीप वर्स है तो 2000 में भाग देंगे, 4 से जीट पूरा कट रहा है तो ये लीप सताबदी है सताबदी के मतलब कि इनमें पूरा जीरो है दोनों आंग तो सताबदी मानेंगे अगला नमबर अगला नमबर यदि एक अगस्त को बुद्ध हो आ रहा है तो एक सितंबर को कौन सा दिन होगा अगला कोश्चन देखिए यहाँ पर एक अगस्त दिया है तो एक अगस्त को बुद्ध हो आ रहा है लिख लेंगे कि एक अगस्त को कौन सा दिन है बुद्ध हो आ रहे एक अगस्त को बुद्ध हो आ रहे तो यहाँ पर दिया है एक सितंबर को कौन सा दिन होगा तो हम लिखेंगे एक सितंबर, एक सितंबर को काउन सा दिन होगा यही पूछा जा रहा है ना, एक सितंबर को काउन सा दिन होगा यही बताना है आप, तो पता चल गया एक आगस्त को बुद्धवार था, तो आप कहेंगे आगस्त कितने दिन के होते हैं, तो कहेंगे 30 दिन के होते हैं कितने 30 दिन के आगस्त होते हैं उसके बाद सितंबर में एक दिन दिखेंगे सितंबर में पहला ही दिन है ना तो पहला दिन का मतलब एक दिन हुआ तो यह खाये एक दिन जोड़े लेंगे तो कितना टूटरल होगा हो जाएगा 31 दिन कितना हो गया 31 दिन हो गया तो 31 दिन को हम लोग हपते यानी सब्ता हमें चेंज कर लेंगे तो सब्ता हमें चेंज करने के लिए क्या करते हम लोग सब्ता का मतलब 7 दिन कितने होते हैं 7 दिन तो 7 से हम भाग देंगे तो सब्ता हमें जाएगा तो साथ से जैसे भाग देंगे, तो इसमें बचेगा कितना, साच्चो के 28, तो बचा इनमें 3, तो आपको मिला 3, क्या मिला, 3 मिल गया, तो 3 ये वीसम दीन है, क्या हुआ वीसम दीन, अब हम लोग का करेंगे, कि 3 को ले चल कर बुद्ध होवार में जोड देंगे, इनमें जो तो बुद्ध होगा, बुद्ध, बेफे, सुक, सनिच्चर, तो आप बुद्ध में जैसे 3 दिन जोड़े दें, तो आगला दिन क्या मिलता है, सनिवार मिलता है, तो इनका आप्शन नमबर, ए हो जाता है, आगला नमबर, आगला नमबर यदि, वर्स की 10 जनवरी को ब्रहस ब्रहस्पतवार था, तो उसी वर्स, उसी वर्स, गैर लीप वर्स के पहली मार्च को, पहली मार्च को कौन सा वार, यानि कौन सा दिन था, तो हम इनको पहले लीख लेते हैं, यानि सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि गैर लीप मतलब क्या होता है, गैर लीप वर्स मतलब क क्या होता है तो बत्ताते हैं आपको देखिए तो हम लोग पहले इनको लखते हैं कि दस जनवरी को ब्रिहस्पतवार ठाथ को सबसे पहले हम लोग love क्यें तो सबसे पहले हम लोग गयर लीपके मतलब जाने देखिए एक होता है सद्धारन दिन के क्या होता है सध्धारन धी जोसाधारन दिन होता है हुआborg क्यान के 28 दिनके वहते हैं कितने दिन के 28 दिन के वहते हैं और उसके बाद सधारण दिन हो गया तब तो ही तो होगा एक सधारण होता है तो एक फस्ट क्वाल्टी का होता है तो हम लोग फस्ट क्वाल्टी में लीप वर्स मानते हैं का मानते हैं लीप वर्स और सदब्दी मानते हैं तो और हम लोग का जो लीप वर्स तो यहां पे लिखा है गयर क्या एक जो होता है आठाय ओन तीस दिन का जो फरवरी होता है वो लीप वर्स में होता है किसमें लीप वर्स में होता है तो हम लोग को लिखा है गयर तो गयर का मतलब है क्या कि लीप वर्स नहीं है सधारण है गयर का मतलब होता है दूसरा गयर का मतलब दूसरा यानि लीप वर्स नहीं है कोई दूसरा है तब हम लोग का हुआ मिलेगा कि दस जनौरी तो खतम हो चुका है दस जनौरी खतम हो चुका है तो इसमें बचा कितना है जनौरी में चुके 10-31 का जनौरी होता है तो दस दिन खतम हो गया बचा एक कई दिन उसके बाद आप यहां पर फरावरी महाःजोई वह ओ लिप वर्स नहीं है तो बचा आठाइस दिन तो आठाइस दिन का होता है और उसके बाद यहाँ पे क्या है एक मर्च तो फर्ष्ट मर्च का मतलब एक दिन तो हम यहाँ पे लिखती है एक दिन अब इसको कैसे हम लोग दिन में convert करेंगे दखिए यदि यह पूरा का पूरा यदि साथ से भाग जाता है तो इनको छोड़ देंगे इनको छोड़ देंगे, यानि सब्ता हमें चेंज हो गया, इसमें भी साथ से पूरा भाग देंगे, तो इनको भी छोड़ देंगे, सब्ता हमें चेंज हो गया, बचा कितना आपके पास, एक दिन बचा केवल, एक दिन, यानि विसम एक दिन, तो यह एक विसम दिन बचा, कहेंगे कि सुक्रवार होता है क्या होता है सुक्रवार अगला कोश्चन देखिए अगला कोशन यदी बीता हुआ परसों सनीवार था देखिए ये सवाल पढ़ेंगे न तो आप सही बना लेंगे लेकिन थोड़ा सा ध्यान से पढ़ेंगे तो सही बना देंगे आप यदी बीता हुआ परसों सनीवार था तो पहले हम लोग पहले बीता हुआ यानि येदि बीता हुआ परसों पहले जाने रभी वर था तो आज येदि हम मानते हैं क्या है ये आज हो गया ये आज हुआ बीता हुआ परसों तो बीता हुआ परसों का मतलब ये ये कल हुआ और कल से एक दिन आगले जो दिन होते हैं उनको हम लोग कहते हैं परसों शनी वार समझ में आ गया हम लोग देखी इनको का करते हैं इतना हम लोग को का पता चल गया कि आज जो दिन है उससे मतलम नहीं आज से कल और कल से अगले दिन को हम लोग का कहते हैं परसों कहते हैं तो उस दिन सनीवार था अब आने वाला परसों तो इसी दिन से गिंती करेंगे एक आने वाला कल हुआ और कल से एक आने वाला परसों हो गया उस दिन कौन दिन है यही किलियर करना है कि यहां पे जो दिन आएगा वो कौन सा दिन होगा तो आप समझ चुके होगे कि जब यह सनीवार है तो सनीवार के बाद क्या आता है रभीवार ठीक है और रभीवार के बाद क्या आता है रभीवार के बाद सोमवार और सोमवार के बाद मंगलवार और मंगलवार के अगला दिन क्या होता है बुद्धवार तो जो इसमें दिया गया है उसी पी हम लोग का करेंगे आपसे न कर लेंगे बस गीनेंगे की परसों और कल और अगले दिन कैसे आते हैं तो अगला कोश्चन दखी यदि इसमें दिया है यदि जनवरी का 12 दिन जनवरी का 12 दिन कौन दिन है ब्रहस्पत्वार है ठीक है अब जैसे यहां पर जनवरी का 12 दिन दिया है ब्रहस्पत्वार है लेकिन आगे इसमें दिया चार दिन पहले चैर दिन पहले का मतलब का हुआ उसमें घाटाएंगे तो बारह में से चार घाटा देंगे तो खितना बचेगा आठ बचेगा तो हम यहां पर लिखेंगे आठ का लिखे आठ दिन यानि पीछे चला गया न तो आठ दिन जैसे पीछे जाएंगे देखो तो पीछे जा रहे है तो व्रहस्पत्वार दिनं तुभGu पीजह जाएं हम लोग यानि बारहाभवाभ दिन है तो बहस्पत्वार है तो बहस्पत्वार में बाराभ में से चार कम करेंगे तो डिए भूक पीछे करेंगे हम लोग सही तो पीछे अ तो जैसे ब्रिहस्पतवार में हम लोग चार दिन कम करते हैं, तो का उस दिन मिलेगा, रभी वार मिलेगा, का मिलेगा, रभी वार, अब हम लोग का करेंगे, अब सवाल दिया है कि एक कैसमा दिन कौन सा दिन होगा, अब एक कैसमा दिन पुछा जारा है न, तो एक कैसमा दिन कव्ण सा दिन होगा यही निकालना है देखिए कैसे निकालेंगे सबसे पहले तो बारह, बारह होए दिन बिर्थपतवार है तो उसमें से हम लोग चार दिन कम कर दिए, तो आठ दिन हो गया, यानि आठ तारीक आ गया उसके बाद ब्रहस्पतवार्स में से चार दिमी कम करेंगे, तो रबी बार मिल गया अब हम इन दोनो們 का निकाल लेते हैं गय घकालेंगे गय इखा निकालेंगे तो इनकाब 21 में से आठ गम कर देंगे तो मिल जाएगा 9 में 21 में से 13 होगा समझ भी आ रहा है अब हम लोग का करेंगे कि 13 को हम साथ से भाग दे देंगे तो एस अपताह में जाएगा वो दिन में कनवर्ट हो जाएगा तो हो जाएगा 6 हम लोग का 6 दिन क्लियर हो गया कितना हो गया? 6 वो पहले गलत हो गया था नो हो गया था ता छैंध गए हुआ हाद चैंट को हम हम किस में जोड़ेंगे इ Originally रभी वार में जोड़ेंगेसे निलोग आगे बढ़ेंगे तो जब बैघे दिन हम लोग आगे जोंड लीजिये सुमार से स्टार्ट कर वर्ष शाठवा दीन क्या होता वो av सनीवार होता है, आगला नमबर देखिए, आगला नमबर है निम निमे से कौन सा वर्स, अधी वर्स, अधी देखिए, यहाँ पर लिखाए, अधी वर्स, अधी वर्स, यहाँ अधी वर्स को हम लोग कहते हैं, लिख वर्स, क्या कहते हैं, लिख वर्स, तो इसमें बताना है कि वो कौन सा वर्स है, जो लिख वर्स है, आपको कहा जाए, दो हजार चौबिस, तो दो हजार चौबिस कहते हैं, आप तो पूरा पूरा भी भाग दे सकते हैं, किसे भाग देंगे, चार से, यहाँ पूरा पूरा भाग चला जाता है, तो उसको कहते हैं हम लोग लिख वर्स, का कहेंगे, लिख वर्स कहेंगे, क्लियर हैं, तो लिख वर्स पता करने के लि एक सधारन का होता है और एक लीफ होता है तो लीफ में कितने होते हैं 28 दीन का फरवरी होता है और इमें 39 दीन का होता है फरवरी तो यही पता करना है कि लीफ वर्स कैसे पता करते हैं चार से भाग देती हैं तो आप परतेक में चार से भाग दे करेंगे कि कौन पूरा-पूरा कट रहा है और जो पूरा-पूरा कट जाएगा उसी को हम लोग का बताएंगे कि अधी वर्स यानि लीफ वर्स है और जो न कटे उसको का कहेंगे सधारण वर्स तो यह आप कमेंट बाक्सま इनका उत्तर आप दे देंगे बहुत असान है, चार से तो भाग देंगे, और समझ में आया है, तो एक लाइक किजिए, और कमेंट में वेजिए, किस तरह लगाए आपको, और इसका उत्तर कितना हुआ, चार से भाग देके निकाल लेंगे, तो आप से कोई भी सवाल पूछा जाए तो इससे चार से भाग दे कर किलियर कर सकते हैं वो सदहारण वर्स है कि लिप वर्स है अगला नमबर देखी अगला नमबर एक कल से पहले का दिन सुक्रवार था कल से पहले का दिन सुक्रवार था तो देखिए पहले का आज पहले हम लोग तो मानेगे आज मानेगे आज के बाद कल और कल से क्या है देखिए कल से पहले का दिन तो पहले आज हुआ उसके बाद कल हुआ कल से पहले का दिन, इसको सुक्रवार, हो गया, आप देखिए, कल के बाद का दिन, तो ये आज है, उसके बाद ये कल हुआ, कल के बाद वाला दिन, इस दिन को, कौन सा दिन होगा, ओही किलियर करना होगा, तो आपको मिल चुका है सुक्रवार, क्या मिला, सुक्रवार मिल चुका है, और सुक्रवार के बाद क्या आता है, कहेंगे आप सनीवार आता है, सनीवार, सनीवार के बाद क्या आता है, रभीवार, रभीवार के बाद सोमवार, तो हम यहाँ पे सोमवार लिखते हैं और सोमवार के बाद मंगलवार और मंगलवार, मंगलवार किन का दिन है? हनुमाइन जी का दिन है, जो आपको पता चल गया तो मंगलवार सी वाला आपसन सही हो जाता है तो इसको कैसे बनाएं ये सवालों में दम नहीं अगले दिन है परसो यही तो बात है तो आपसे पुछा गया कि आज पहले तो हम लोग आज गिनेगी आज से कल, पीछे वाले में तो कल ये हो गया और कल से एक दिन बाद पीछे जाएंगे तो सुक्रवार वो कहा इसमें प्रस्ण में दिया गया है उसके बाद था तो कल के बाद दिन बताएं तो ये वाला हम लोग अगला दिन बता दी आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट बाक्स में कुछ बता से लेकर आए इसके लिए बड़े भाई धन्यवाद